नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल स्टॉक्स एजिक्रेशन में दोस्तों इस चैनल में मैं आप लिए स्टॉक मार्केट से डेली अपडेट्स लाता रहता हूं प्लीज सब्सक्राइब दोस्तों यूटी आई म्यूचल फंड इसका एक आईप्यो आने वाला है यूटी आई एमसी आईप्यो जो की बहुत पड़ा आईप्यो सुनने में आ रहा है कहीं ऐसा कि तो नहीं कि सेम टू सेम एस्वी आई कार्ड की तरह हो जाए क्योंकि दोस्तो अगर लिश्टिंग के लिए हमें सिफ इन्वेस्ट करना चाहिए या पिर हमें लॉंग टॉम मिलता है तो तो चलिए बात करते हैं और देखते हैं क्या यह सही रहेगा मुझे तो नहीं लगता कि यह बहुत ही जादा आपको लिस्टिंग दे भी दे भी पाएगा क्योंकि दोस्तो बिजनेस यूनिक नहीं है ऐसा बिजनेस है जिसमें और लेटी बहुत बड़ी बड़ी कंपनी के नाम है हाँ यह अलग बात है कि यह बहुत पुरानी कंपनी या पर सबसे पहली ऐसी कंपनी है जो कि म्यूशल फंड को ले कर आई थी बात सही है लेकिन सेयर मार्केट में फिलिंग के अनुसार इंवेस्ट नहीं किया जा सकता उसके लिए कुछ डेटा भी होने चाहिए तो चलिए देखते हैं क्या डेटा है तो मैं किस आधार पर कह रहा हूं कि उतनी उमीद नहीं है इस से बहुत जादा कि बहुत जादा आपको लिश्टिंग भी मिलेगा या पूरा वीडियो मैं बने रही है मैं आपको हर एक डेटा दिखाऊंगा जो कि आपने बहुत सी वीडियो और इस से रिलेटेट देखी भी होगी लेकिन उसमें सिब आपको अच्छी बाते बताई गई है कि हाँ बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है बट कुछ जो कंपनी में बिलॉंग करते हैं उनकी है और जो कि लिस्टेड उसमें से कुछ है कुछ से लिस्टेड नहीं है और उनका जो एउम है अंडर अंडर मैनेजमेंट उनके अक्वाडिंग टोटल देखने कि कौन से पहले सबसे उपर है तो सबसे पहले आप देखें कि आईसी करोड के उपर का इनका यूम है वहीं थर्ड नमर पर आदित बेड़ला सं लाइफ जो की है दो लाग सैतालिस हजार करोड से उपर नेक्स्ट रिलाइंस म्यूचुल फंड दो लाग मैच्ट हजार करोड नेक्स्ट है एसबियाइजंग नेक्स्ट देखते हैं तो यू टी नेक्स्ट आता है यूटी आई जो की एक लाग चौवन करोड से जादे की यानि कि आप देख सकते हैं छेट छट अलब सिक्स नंबर पी आता है तो यानि सिक्स नंबर का मीन हो गए कि इन से उपर पांच कंपनिया और लेडी हैं और पांच कंपनियों में काफी बड़े नाम को देख लीजिये चाहे एईटी अप्सी चाहे आजिए टेविला यह वह कमपनियां जो पूरिया मार्कट को ही कवर कर लेती हैं तो बाकी का नाम तो बहुत बाद आता है तो चलिए और डिटेल देख लेते हैं जिसे और के लिए रो जाएगा आप लोगों को तो और कुछ मेन डीटाल पहले इस आई पीओ से रिलेटड देख लेते हैं जो कि आई प्यों का है इसमें आप देख सब्ण जो मैनेजमेंट सीज वहाँ से अता है ये पहला पॉइंट हो गया दूसरा आप देख सकते हैं 55 साल से पुरानी कंपनी है यह काफी अच्छी बात है कि दोस्तों बहुत ही पुरानी कंपनी है हालाकि उस टाइम हम लोग पैदा भी नहीं होगे तो नेक्स आप देख सकते हैं ग्यारव मिलियन लाइब इनके पॉर्फोलियो है यह तो कभी अच्छी बात है वहीं नेक्स देख लेते हैं 163 सिनेंशियल सेंटर है तो सो तियातर बिजनेस डेवलोप्मेंट एसोसीएशन है और भी नेक्स कापी है उसमें देख सकते हैं अप्रोक्समेटली फिफ्टी वन थाउजन इंटर्पेंटर्स फिनेंशियल एडवाइजर यह कापी अच्छी बात है कापी बड़ी क्वांटिटी है वहीं यूटी आई एमसी में अप मेंली इनके चार स्पॉंसर्स हैं जो कि इसबी ओ गया एलाइसी हो गया प्यान भी ओ गया जो कि इन सबों में मैक्सिमम जो इस्टेक है वह गौर्नमेंट का है तो इसे भी आप गौर्नमेंट इडिमान सकते हैं वहीं नेक्स की बात किया जाए डीटेल का तो आप देख सकते हैं सब्टेंबर 30-2090 में 178 डोमेस्ट इस स्कीम से यह समाल लेते हैं यह डेटा थोड़ा पुराना है हालागे पुराना ही सो किया गया है तो यह उस्टाइम का डेटा है आप देख सकते हैं नेक्स्ट इस अगर आईपी ओ से बात किया देख तो आईपी ओपन हो रहा है जो कि 29 को सेप्टेंबर में वहीं अगर क्लोज होगा वह एकटूबर में दोन रोच हो जाएगा एक अक्टूबर को आगरмен आपको पता के चलिए कि आपको में मिला हुआ है कि नहीं मिला आ pitcher मिला हुआ कि नहीं तो हो जाएगा वहीं नेक्स अटी पाइस थारीन से हैं यह उसके बेसिक डिटेल के बाद किया जाए तो मिनिमम एक लोट ले सकते हैं एक लॉट में 27 रहेंगे आपको 14,980 रुपए देने पड़ेंगे मैक्सिमम जो आप कर सकते हैं वो 13 लॉट कर सकते हैं 350 के लिए जो कहीं रहेगा 1,94,454 रुपए आपको देने पड़ेंगे वहीं कर्टेगरी जो बाटी गए सबसे जादा आपको मिलेगा रीटेल में जो कि 35% है क्यों आई भी क्यों आई भी यह दोस्तों अलग कर्टेगरी ह के लिए उनका financial कैसा है तो अगर इनके total assets की बात करें तो total assets दोस्तों काफी अच्छा है काफी growth कर रहा है आप देख सकते हैं 2018 में 29,192 था मिलियन में है जो की आप देख सकते हैं 2019 की अगर बात किया जाए तो आप देख सकते हैं 30,132 हो जा गया था यानि 29 से काफी बढ़ा है कि काफी growth किया गया assets में वहीं अगर total revenue की बात कर लेते हैं तो दोस्तों revenue कहीं न कहीं कम होता जा रहा है अब देख सकते हैं जहां 11,627 था वहीं पर वह नेक्ष एक साल बाद 10,8808 मिलियन हो गया वहीं एक साल बाद और अगर करें तो 8,909 वहीं next भी कुछ ऐसी उमीद ह है तो यह तो थोड़ी बात हजम नहीं हुई अगर वहीं profit की बात कर लेते हैं profit after tax की 4050 था वह कम होके 3479 हो गया वह भी कम होके 2764 हो गया अब वहीं वहीं उमीद से related है तो दोस्तों यह तो बिल्कुल भी बुरा है क्योंकि कहीं न के profit भी कम हो रहा है revenue भी कम हो रहा है उसका क्या इस fact है तो दोस्तों और लेडी टॉप कंपनियां इनके ऊपर हैं और कहीं है कि आप market leader की बात करते हैं सब्सक्राइब करते हैं और अब तो बहुत ही आसान हो गया है mutual fund में इन्वेस्ट करना आप चाहे घर बैठे अगर सब कुछ कर लेते हैं तो क्यों कोई एक्ष्टा फीस अपना दे क्योंकि किसी एजेंट के थुरू हम करें क्योंकि सब कुछ तो सेफ है ना अगर कल को सब्सक्राइब करते हैं वह तो चलता रहेगा अगर आपके पूर्फोलियो नंबर मिल जाता है वहां से ले सकते हैं तो आपको उस कंपनी पर दिखाना है अगर आपने लेच रखा है मुचल फंड तो आपको तो आपको देगा पूरा क्लेम तो इसी लिए कहीं कहीं इनका रबदवा कम होता जा रहा है प्रॉफिट कम हो रहा है रेविन्यू कम हो रहा है यह पिछले चार साल लोग है तीन सालों का डिटेल है अभी तो एक तो कर रहा है तभी तो पिछले तीन सालों में तो दोस्तों यह दो लिस्टेट और लेडी लिस्टेट कंपनी एमसी से बिलॉंग करती है पहला है जो कि आपको पता है टॉप टू में आती है दूसरा है निपॉन लाइफ यह पहले रिलाइंस के साथ काम करता था उसके बाद य अगर इनके return की portfolio की बात क्याद एक सालों में HDFC ने दिया है माइनस 26 परसेंट का रिटरन जबकि निपॉनन ने दिया हुआ है माइनस 3.31% का आपको लेटार पिज्ट्व रिटान नेगेटीों थो दोनों में आपको देखने को नहीं मिला है तो बिजनेस भी एफेक्ट रही है इसका मतलब क्योंकि जब काप्यानी आगा आपको नेगेटीव रिजल्ट दे रही है यह तो टॉप शिक्स की कंपनी है तो दोस्तों अभी लोगों बता रहे हैं कि आपको 100-100 रुपए तक का आपको प्रॉफिट मिल सकता है तो दोस्तों ग्रे मार्केट का एज वियाई के टाइम में भी चल ला था लेकिन ग्रे मार्केट का कब पलड़ जाए बाजी कोई नहीं जानता कब अगर हो सकता है आज आपको 100 रुपए दिख रहा है कल हो सकता है माइनस 50 रुपए भी सो करने लगे उसमें कोई भी लगाम नहीं है किसी के उपर इसलिए आपको सेफ इन्वेस्टिंग करनी है अपना खुद का सोच की इन्वेस्ट करना है बाकि आपकी मर्जी मैंने आपको पूरा डिटेल देखे आप दिखा दिया जो कि आप बड़े अच्छे से समझ सकते हैं सब कुछ तो चलिए आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक यू फूर वाचिंग दिस वीडियो